हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग सब? बढ़िया। तो बच्चों, आज का जो ये वीडियो होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए। जो बच्चे अभी घर पे हैं, जो अभी स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, कोचिंग ऑफलाइन कोचिंग बंद हो चुकी है, उन लोगों को गाइड करने के लिए कैसे वो अपने टारगेट को अचीव करें, जो बच्चे बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और जो अभी फ्रेशली गए हैं ट्वेल्थ में, दोनों के लिए हम गाइडेंस प्रोवाइड कराएँगे। तो बच्चा, इक्वेशन कोचिंग के जितने भी फैकल्टी हैं वो आपको अपने सब्जेक्ट के बारे में बताएँगे और ये बताएँगे कि कैसे आप इस टाइम को यूटिलाइज कर सकते हो और क्या आपकी स्ट्रेटजी रहनी चाहिए जो आपको एक बहुत अच्छा स्कोर दिला सके। तो इस सीरीज में बेटा सारे टीचर्स एक एक करके आएँगे, चाहे वो हो कॉमर्स सेक्शन के, चाहे वो हो साइंस सेक्शन के। तो बच्चों, नेक्स्ट जो हमारे पास टीचर हैं वो केमिस्ट्री के टीचर हैं और उनको किसी भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। सारे जितने बच्चे हैं वो पाठक सर का नाम तो बहुत ही बहुत ही अच्छे से जानते हैं। तो पाठक सर, तो पाठक सर आपसे पहला क्वेश्चन ये रहेगा कि सर, जो बच्चों को ये डाउट है कि उनके पेपर होंगे या नहीं होंगे, जो ट्वेल्थ क्लास में बच्चे पढ़ रहे हैं वो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में कि पेपर होए न हो, ना होए, तो आप उन बच्चों से क्या कहेंगे?
हाँ, तो मेरा तो ओपिनियन ये है कि बोर्ड का पेपर होगा या नहीं होगा उसके बारे में ओपिनियन तो मैं बाद में दूँगा, बट मैं बच्चों से पहले ये कहूँगा कि जो आपका ये लर्निंग का प्रोसेस है वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, आपको छोड़ना नहीं चाहिए कभी भी। एग्ज़ाम होंगे नहीं होंगे वो एट द एंड आपको बताएँगे, बट आपको ये समझना होगा कि लर्निंग जो है हमारी लाइफ लॉन्ग चलती है। आप एक डेढ़ साल से ही मैक्सिमम बच्चों को मैंने ये देखा है, जब आपका ये ऑफलाइन क्लासेस बंद हुए तो ऑनलाइन क्लासेस बच्चे मैक्सिमम लोगों ने पढ़ाई को सीरियसली नहीं लिया या इस तरीके से उनका अप्रोच रहा कि पेपर शायद ना हो, ठीक है। लेकिन मेरा ओपिनियन ये है कि एग्ज़ाम होंगे और मोस्ट प्रोबेबिलिटी अब गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, बट ट्वेल्थ का सीबीएसई का एग्ज़ाम तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी होगा। और मैं बच्चों को ये भी सजेशन दूँगा एग्ज़ाम ना भी हो, आगे अपने फ्यूचर के लिए आप कंटिन्यूसली इस चीज़ को सीखते रहें, मेहनत करते रहें, आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव करने की कोशिश करें।
तो सर आपसे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चंस आते हैं बच्चों के हमारे पास, वो ये आते हैं कि सर जो ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं, जो बच्चे अभी बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, अभी कैसे वो लोग पढ़ें, तो आप प्लीज उसके बारे में बच्चों को बताइए।
तो जो बच्चा अभी ट्वेल्थ में है, जो बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाला है अभी करंटली इस ईयर का, उनके लिए मेरा ये सजेशन रहेगा कि अगर आपने साल भर सिलेबस पढ़ रखा है तो आप उसको रिवाइज़ करें, और रिवाइज़ ऐसे ना करें कि पूरा का पूरा एक बार कंटेंट पढ़ लें। मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि आप पहले एक चैप्टर को पढ़ें, एनसीईआरटी के थ्रू उसको पढ़ें, फिर उसके बाद आपके पास अगर कोई कंसेप्ट में प्रॉब्लम आता है तो आप रिफ्रेशर देखें, साथ में आप एक प्रीवियस ईयर देखें, प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन आए हैं टेंथ ईयर के, उनको सॉल्व करें, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। जब एट the end आप पूरा सिलेबस पढ़ लेंगे और आप सैंपल पेपर की ओर मूव करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हम मैक्सिमम क्वेश्चनों को अटैम्प्ट कर पा रहे हैं। लेकिन कुछ गलत बच्चे ये गलतियाँ करते हैं कि वो एक बार पूरा कंटेंट पूरा पढ़ लेते हैं, उसके बाद सैंपल पेपर की ओर जाते हैं, जब सैंपल पेपर में उनके क्वेश्चन अटकते हैं तो फिर दोबारा से वो बेसिक से शुरू करते हैं। तो ये पढ़ने का ज़्यादा बेटर मेथड नहीं है। आप मेरे ख्याल से आप ऐसा करें कि सबसे पहले आप चैप्टर बाय चैप्टर कंटेंट को पढ़ें, उसके साथ उसके पी बी एस सी एस बनाएँ, एन सी आर टी बनाएँ, तब जाके आप एंड में पूरा कंटेंट, पूरा सिलेबस का कोई एक सैंपल पेपर सॉल्व करें। सैंपल पेपर किसी का भी ले सकते हैं, वो तो आपका सेल्फ इवेल्युएशन का तरीका है कि अगर आपका पूरा कंटेंट एक साथ आया तो आप कितना उसमें अटेम्प्ट कर पाएंगे, कितना आप क्वेश्चन कर पाएंगे।
तो सर केमिस्ट्री के लिए बहुत सारे बच्चों को ये शिकायत होती है कि सर उनको जो है नेम रिएक्शंस वो याद नहीं होती, उनको कन्वर्जन्स जो है वो याद नहीं होते। सर क्या ऐसी अप्रोच, अ, जो बच्चों ने प्री-, पहले बच्चों ने फॉलो करी है कि उनको कन्वर्जन्स और जो हमारी नेम रिएक्शंस है वो याद हो जाए? प्लीज़ आप बताइए कि क्या ऐसी टेक्निक है।
कन्वर्जन है, नेम रिएक्शन है, इसका एक बेसिक सा तरीका, अगर आप कंटेंट को जब पढ़ रहे हैं, अगर आपको सिलेबस पता है, जैसे फॉर एग्जांपल कोई मुझे बोलता है कि मैंने एल्डोल रिएक्शन पढ़ना है, तो बोलूँगा आपको एटलीस्ट ये तो याद कर लो कि चैप्टर कौन सा है। तो एल्डिहाइड चैप्टर है तो आपको पता चल जाएगा एल्डिहाइड चैप्टर है तो इसका मतलब रिएक्शन किसकी होगी, एल्डिहाइड की ही होगी, एल्डिहाइड चैप्टर में किसी और का तो रिएक्शन आएगा नहीं। तो एटलीस्ट आपको रिएक्टेंट पता है, और जो अच्छे से सिलेबस पढ़े हैं तो उनको ये पता है कि एल्डिहाइड मॉलिक्यूल बिहेव कैसे करता है, एल्डिहाइड मॉलिक्यूल में होता क्या, आप सबको पता है जिसने चैप्टर ढंग से पढ़ रखा है तो एल्डिहाइड मॉलिक्यूल एक एडिशन रिएक्शन देता है। तो एल्डोल is self addition, अपने आप में ही एल्डोल क्या हो जाता है, कंबाइन हो जाता है, आपका एल्डोल का मॉलिक्यूल बनता है। तो अगर आपने एल्डिहाइड पढ़ा होगा चैप्टर तो आपको इसका आइडिया होगा। तो नेम रिएक्शन पढ़ने के लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपल सा पहले ये याद कर लेना कि वो किस चैप्टर में किसका रिएक्शन है या उससे क्या बनता है। अगर आप ये चीज़ याद कर तो आप इसको इस तरीके से समझ लें, नेम रिएक्शन को पढ़ने के लिए आप अलग से बहुत ज़्यादा रिएक्शन, बहुत सारे बच्चों को मैंने गलत करते हुए देखा कि वो रिएक्टेंट भी याद करते हैं, प्रोडक्ट भी याद करते हैं, रिएजेंट भी याद करते हैं। क्यों करना है? अगर आपको ये पता है कि चैप्टर में कहाँ है तो आपको ये तो पता होगा ना रिएक्टेंट या प्रोडक्ट में से क्या है।
तो सर एक और जो बहुत कॉमनली बच्चों की ये डाउट आता है कि सर जैसे हमारे पास नेम रिएक्शन बहुत ज़्यादा है, अगर बच्चे रेफरेंस बुक खोलता है तो उसमें बहुत ज़्यादा नेम रिएक्शंस हैं, तो बच्चा कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ से हम लोग पढ़ें। तो सर इस टाइम जो बच्चे हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए फोकस कर रहे हैं उनको आप कौन सी बुक और कौन सा मटेरियल आप सजेस्ट करेंगे?
हाँ। तो मेरा सजेशन तो ये रहेगा कि आप नेम रिएक्शन के केस में या रिएक्शन के केस में, मैक्सिमम केस में आप एनसीईआरटी पे ही फोकस करें। अगर आप बोर्ड का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सीबीएसई बोर्ड के एग्जाम के लिए आपको फर्दर किसी रिफ्रेशर से एक्स्ट्रा रिएक्शन याद करने की जरूरत नहीं है। हाँ, रिफ्रेशर से आप नेचर ऑफ मॉलिक्यूल समझने के लिए, वो किस तरीके से रिएक्ट करता है ये समझने के लिए आप रिफ्रेशरों का यूज़ कर सकते हो। बट रिएक्शन में बेसिकली अगर आप ट्वेल्थ के लिए सीबीएसई के एग्जाम दे रहे हैं तो आपको बेसिकली एनसीईआरटी पे ही रहना चाहिए फोकस्ड, एनसीईआरटी का ही कंटेंट पढ़ना चाहिए।
तो सर, जो हमारे नए बच्चे हैं, जो अभी ट्वेल्थ में आए हैं, उनका सिलेबस भी बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। I think solid state वो लोग कर रहे हैं या सॉलिड स्टेट वो लगभग लगभग ख़त्म कर चुके थे। तो सर आप उनको क्या सजेस्ट करेंगे कि इस टाइम को वो कैसे यूटिलाइज करें?
तो मैं जो भी नए करंट ट्वेल्थ है उनको ये सजेशन दूँगा कि अभी आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने की, इतना ज़्यादा नहीं कि पूरा सिलेबस कवर करना है, नहीं, स्लो स्लो आपको चलना है। जैसे आपने सॉलिड स्टेट हमने कराया है तो आप सॉलिड स्टेट में अच्छे से उसके क्वेश्चन बनाए, एनसीईआरटी बनाए। इसके बाद हम कोशिश करें कि ऑनलाइन आए तो ऑनलाइन आपको सॉल्यूशन में या आगे चैप्टरों में हम आपको गाइड कर सकें। जो मुश्किल टॉपिक हैं जिसको पढ़ने में बच्चे को प्रॉब्लम आती है उसके लिए गाइडेंस चाहिए चाहिए, तो हम कोशिश करें कि वो गाइडेंस आपको प्रोवाइड कर सकें। अब जब हम वो गाइडेंस देते हैं तो हमारा ये ओपिनियन रहेगा कि उसके साथ आप एनसीईआरटी फॉलो करें और साथ में आप रिफ्रेश रूम में जाएं। इस साल हम क्या करने वाले हैं, जब भी आपका चैप्टर एंड होता है तो हम पहले से क्या करते थे, पूरा सिलेबस एंड होने के बाद एंड में जाके हम बच्चों को क्वेश्चन आंसर देते थे कि आप करिए। लेकिन मैंने रियलाइज़ किया कि एंड में जाते जाते बच्चे के पास बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो बच्चा कहीं ना कहीं लीनियंसी बरत देता है, ढंग से नहीं पढ़ पाता है। तो मैं इस साल से ये कोशिश कर रहा हूँ, हम पूरा ये इक्वेशन कोचिंग ये ट्राई कर रहा है कि जब भी आपका कोई चैप्टर एंड हो तो हम उसी के साथ बच्चे को उसके साथ का क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करें, ताकि बच्चा उस चैप्टर को वहीं पर बहुत अच्छे से कंप्लीट कर ले, बच्चे को अपने आप पे सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाए कि इस चैप्टर का अगर कोई क्वेश्चन आया तो हम उसको ईजिली अटैम्प्ट कर पाएंगे। और सारा का सारा जो बच्चे का परफॉर्मेंस है कॉन्फिडेंस पे ही बेस्ड है, कौन कितना बच्चा बच्चा सोचता है उस पर डिपेंड है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। तो इस बार बच्चों जो हमारे पास खास बात है, जो हमारी यूएसपी कह लीजिए, वो यही है कि हम आपको सारा का सारा स्टडी मटेरियल खुद प्रोवाइड कराएंगे। रियल बात यह है कि हम प्रोवाइड करा रहे हैं और आगे भी अपने ऑफलाइन बैचेस में हम लोग स्टडी मटेरियल खुद प्रोवाइड कराएंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं आपको कोई रेफरेंस बुक प्रोवाइड कराऊंगा, बिल्कुल नहीं। हम लोग बेटा जितने भी टॉपिक आपके होते जाएंगे उनसे रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चन जो आज तक सीबीएसई में पूछे गए हैं या कंपटीशन में पूछे गए हैं वो आपको एज अ हार्ड कॉपी देंगे, चाहे वो फिजिक्स की बात हो, केमिस्ट्री की बात हो, बायोलॉजी हो, मैथमेटिक्स हो, कोई भी सब्जेक्ट हो। और आपको मैं बता देना चाहूँगा कि हमारी ऑफलाइन क्लासेस नहीं हो रही हैं, लेकिन हमारा जो टीम है, जो हमारी टीम है इक्वेशन कोचिंग की, जो बेटा हमारे पास टीम है, ये मेहनत कर रही है और ये इस टाइम भी हमको ये जो हमारे डीपीपी हैं ये प्रोवाइड करा रही हैं। एटलीस्ट फर्स्ट वॉल्यूम के केमिस्ट्री के और फिजिक्स के ये हो चुके हैं, ये प्रिंट आउट हो चुके हैं। ऐसे ही बायोलॉजी, मैथमेटिक्स अभी चल रहा है, तो आपको बहुत ही अच्छा स्टडी मटेरियल हम देंगे।
एक और क्वेश्चन सर आपसे, बहुत सारे बच्चे जो हमसे नए जुड़े हैं, जो अभी हमारे पास टेंथ में आए हैं, जो हमारे पास इलेवेंथ में आए हैं, तो उन बच्चों के दिमाग में एक डाउट रहता है सर कि कितने बच्चे यहाँ से 90 प्लस स्कोर किया, कितने बच्चों ने, कितने बच्चे यहाँ से कंपटीशन में गए, तो आप उन बच्चों से क्या कहना चाहेंगे?
देखो, पहले तो कंपटीशन का या आपका 90 प्लस स्कोर का एक चीज़ आप अपने दिमाग में बच्चों को सबने याद रखना चाहिए कि जो टीचर है वो गाइडेंस दे सकता है आपको। आपको बच्चे के कैलिबर पे, बच्चे के एफर्ट पे भी ध्यान देना होता है कि बच्चा कितना ध्यान दे रहा है, बच्चा कितना हमारे साथ एफर्ट लगा रहा है। तो इसलिए मैंने इस साल से कोशिश किया है कि पहले हम ऐसा होता था कि भाई बैचेस काफ़ी ज़्यादा बड़े हो जाते थे, तो हम क्या नहीं कर पाते थे, इंडिविजुअल बच्चे वो फोकस नहीं कर पाते थे। तो इस साल से हमने कोशिश किया है कि बच्चों का जो बैचेस है वो लिमिटेड रखा जाए और हर एक बच्चे को फोकस किया जाए। अगर बच्चे में कैलिबर है, वो अच्छा इंप्रूवमेंट कर सकता है, तो हम भी अपनी तरफ से एफर्ट लगाते हैं। जैसे पिछले साल का अगर मैं रिकॉर्ड बताऊं अपना हमारे इक्वेशन का, तो ऐसे एक्चुअल में तो मेरे को फिगर याद नहीं है, बट मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि जैसे हम अगर जो इससे पिछले साल का बैच मैंने पढ़ाया, उस बैच में मेरे पास लगभग 80 बच्चा के आसपास था और उसमें लगभग आपका जो 90 प्लस गया था वो 30 प्लस गया था। और उससे पहले जो मैंने पिछले साल, उससे पिछले साल पढ़ाया था, उसमें मेरे पास लगभग सिक्सटी फाइव का बैच, लगभग सिक्सटी फाइव बच्चा था और उसमें भी लगभग ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी एट ऐसा बच्चा था जो नाइन्टी प्लस स्कोर किया था।
बिल्कुल सर, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं बच्चों, जो हमारे साथ नए बच्चे अभी जुड़े हैं उनको कहीं पर भी ये डाउट नहीं रहना चाहिए अपने माइंड में कि हमारे मार्क्स कैसे आएंगे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, इस शहर के जो बेस्ट फैकल्टी हैं, one of the best faculty मैं कहूंगा, वन ऑफ द जो बेस्ट फैकल्टी है वो हमारी टीम में है, वो हार्ड वर्क करते हैं और आपको बेस्ट परफॉर्मेंस जरूर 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 मिलेगा। बट आपने भी मेहनत करनी है और आपने ये प्लेज लेनी है कि हमने बहुत अच्छे मार्क्स से पास होना है और बहुत अच्छे मार्क्स से किसी भी कंपटीशन को निकालना है, चाहे वो हो जेई, चाहे वो नीट या कोई भी अदर एग्जामिनेशन हो बेटा। ठीक है, तो बेटा आज के लिए इस सेशन के लिए इतना ही। नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखेंगे कुछ कॉमर्स की फैकल्टी के साथ, कुछ आर्ट्स की फैकल्टी के साथ कि कैसे कॉमर्स और आर्ट्स वाले बच्चे अपने अकाउंट्स को, अपने बिजनेस स्टडीज को, इकोनॉमिक्स को प्रिपेयर करें।